दोस्तों IDFC first bank digital currency के ऐप को लॉन्च कर दिया है, जो कि प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे अकाउंट बनाना है और कैसे करेंसी को लोड और अनलोड करना है, कैसे किसी को सेंड करना है और कैसे करेंसी को रिडीम कर सकते हैं। दोस्तों IDFC first bank के Digital currency ऐप की फुल जानकारी को देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो को एक बार शुरू से अंत तक देखिएगा। और दोस्तों अगर आप अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी हेल्प करके जाइएगा। दोस्तों IDFC first bank के Digital currency ऐप को रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर से IDFC first bank digital rupee को डाउनलोड करना होगा और इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना होगा और इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन करना होगा। दोस्तों जैसे ही ओपन करेंगे इस तरह का पेज ओपन होके आएगा। दोस्तों Digital currency जितने सारे बैंकों में आई है, सारे बैंकों के ऐप में अकाउंट बनाना और करेंसी को बाई और सेल करना का सेम प्रोसेस है। तो दोस्तों आज हम लोग IDFC first bank में देखेंगे। और दोस्तों अगर दूसरे बैंक में देखना होगा जैसे कि एसबीआई और आईसीआईसीआई बैंक, तो उसका वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से देख के समझ सकते हैं कि उस बैंक में आप Digital currency के ऐप में कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में IDFC first bank में देखते हैं। तो दोस्तों ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ इंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से कुछ परमिशन मांगेगा तो यहाँ से अलाउ कर देना होगा। उसके बाद एक लंबा सा टर्म एंड कंडीशन आएगा, इसको एक्सेप्ट कर लेना होगा। तो नीचे में एक्सेप्ट का ऑप्शन है, यहाँ से क्लिक करेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। उसके बाद इसको स्लाइड करेंगे और नीचे नीचे में स्टार्ट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, तो दोस्तों यहाँ से स्टार्ट रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों सिम वेरिफिकेशन वाला पेज आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपके खाते में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर किस स्लॉट में, सिम वन में है या सिम टू में, उस स्लॉट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से सिम वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों मेरे में एक ही सिम है इसीलिए सिम वन दिखा रहा है। अगर आपके मोबाइल में दो सिम होगा तो सिम वन और सिम टू दो दिखाएगा। तो दोस्तों आपके जिस स्लॉट में आपके खाते में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस स्लॉट को आप सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद वेरीफाई सिम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद प्लीज़ वेट लिख के आएगा और यहाँ से सिम वेरिफिकेशन किया जाएगा। और दोस्तों सिम वेरिफिकेशन करने के बाद आगे के प्रोसेस आपको दे दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ मेरे में दिखा दिया कि this is an invite only program, thank you for your interest, we will get back to you. तो दोस्तों ऐसा इसलिए लिख के आ रहा है कि Digital currency अभी फ़िलहाल में ही लॉन्च किया गया है और जितने सारे बैंकों में अभी Digital currency आई है वे सारे बैंक अभी अपने कुछ ही कस्टमर को दे रहे हैं, क्योंकि अभी जो है ट्रायल बेसिस पे दिया जा रहा है। तो यहाँ से हमको भी जो है ये नहीं मिला है। तो दोस्तों इसके लिए क्या करेंगे, तो दोस्तों अगर आपके साथ भी ऐसा आ रहा है, आपके साथ भी ऐसा लिख के आ रहा है तो कुछ देर वेट करेंगे और फिर से रीट्राई करेंगे। कुछ देर वेट करने के बाद, कुछ दिन वेट करने के बाद हो सकता है आपको भी ये ऑप्शन मिल जाए। बैंक को जो है धीरे धीरे अपने कस्टमर को दे रही है। तो दोस्तों अगर आपको सिम वेरिफिकेशन का प्रोसेस मिल जाएगा तो उसके बाद क्या करना है, तो चलिए हम लोग देखते हैं कि आगे के प्रोसेस कैसे करेंगे कि जब आपका सिम वेरिफिकेशन हो जाए तो आगे का क्या प्रोसेस होगा। तो दोस्तों जब आपका सिम वेरिफिकेशन हो जाएगा तब आपको इस तरह का पेज लिख के आएगा, your SIM card has been successfully verify, और नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन होगा। तो दोस्तों आगे का स्टेप करने के लिए कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों सेट ऐप पिन का ऑप्शन आएगा, मतलब कि दोस्तों यहाँ से आपको ऐप में पिन को सेट करना होगा। तो दोस्तों इसके लिए सेट ऐप पिन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से अपने पिन को सेट कर लेंगे। दोस्तों ये पिन जो है आप जब ऐप को लॉगिन करेंगे उस टाइम में इंटर करना होगा। उसके बाद दोस्तों इंटर योर नेम का ऑप्शन आएगा, तो दोस्तों यहाँ से अपने नाम को इंटर करेंगे और आगे के प्रोसेस के लिए नीचे वाले कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद रिकवर वाले पेज आएगा, तो दोस्तों यहाँ से इस रिकवेबल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे और नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन है, तो एक बार फिर से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद continue to set your wallet PIN का ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों यहाँ से कंटिन्यू टू सेट, तो यहाँ से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपने वैलेट के पिन को सेट कर लेना होगा। दोस्तों पहले आपने जो पिन सेट करा था वो ऐप का सेट करा था, आप ऐप को लॉगिन करने के टाइम में वो आपको इंटर करना होगा और ये जो है वैलेट से लेन देन करने के टाइम में आपको वैलेट वाले पिन को इंटर करना होगा। तो दोस्तों कंटिन्यू करने के बाद आपके वैलेट के पिन को सक्सेसफुली सेट कर दिया जाएगा और फिर से आगे के प्रोसेस के लिए कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। दोस्तों कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद link IDFC first bank account का ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों यहाँ से इस अकाउंट को सेलेक्ट करना होगा और नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन होगा, तो एक बार फिर से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। दोस्तों कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके IDFC First Bank के अकाउंट नंबर दिखा देगा, तो और उसके नीचे ऑप्शन होगा सेलेक्ट दिस बैंक अकाउंट. तो दोस्तों इस बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करके और नीचे सेलेक्ट दिस बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों सक्सेसफुली आप IDFC First Bank के डिजिटल रूपी ऐप में लॉगिन हो जाएंगे, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और उसके बाद आपको यहाँ से इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा और यहाँ चार ऑप्शन मिलेगा, सेंड, कलेक्ट, लोड और रिडीम। दोस्तों सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप किसी के साथ करेंसी को सेंड कर सकते हैं और दोस्तों कलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कि आप किसी से करेंसी को सेंड करने के लिए रिक्वेस्ट दे सकते हैं। और दोस्तों लोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपने वैलेट में अपने अकाउंट से जितना चाहे उतना करेंसी को लोड कर सकते हैं। और दोस्तों रिडीम वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपने वैलेट में जो करेंसी है उस करेंसी को जो है आप अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों ऊपर व्यू वैलेट का ऑप्शन है, तो दोस्तों यहाँ से व्यू वैलेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। और दोस्तों जब आप व्यू वैलेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको बहुत सारा जो है करेंसी दिखाने लगेगा, दो रुपया करेंसी, सौ का करेंसी, दस का करेंसी, बहुत सारा करेंसी है। तो दोस्तों यहाँ से आप करेंसी को अपने वैलेट में जो है लोड कर सकते हैं। दोस्तों करेंसी को लोड करने के लिए जिस करेंसी को आपको लोड करना होगा उस करेंसी को आप ऊपर की तरह जो है स्वीप करेंगे तो आप उतना करेंसी को जो है ऐड कर लेंगे और उसके बाद नीचे में लोड डिजिटल रूपी पे क्लिक कर देना होगा।
उसके बाद दोस्तों यहाँ से अकाउंट का ऑप्शन आएगा, जो आप अकाउंट ऐड किए रहेंगे, और नीचे में यूपीआई का ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों यहाँ से ऑप्शन मांग रहा है कि आप अकाउंट से या यूपीआई से किससे जो है अपने करेंसी लोड करना चाह रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ से अकाउंट से लोड करने के लिए अकाउंट को सेलेक्ट करेंगे और नीचे में कंफर्म का ऑप्शन है तो कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद और पिन को इंटर करने के बाद आप जो है अपने अमाउंट को लोड कर लेंगे। और दोस्तों जब आप अपने अमाउंट को लोड कर लेंगे तो यहाँ से लोड अमाउंट दिखा देगा। जैसे कि मैं ग्यारह रुपया लोड करा तो यहाँ ग्यारह रुपया दिखा रहा है। और दोस्तों डिजिटल रूपी चूजेज और नीचे जो है दिखा देगा कि आप ग्यारह रुपया में जो है कि क्या क्या रुपया जो है चूज कर रहा है। जैसे कि एक रुपया का जो है एक कॉइन था और एक नोट था दस रुपये का। तो दोस्तों यहाँ से अपने करेंसी को देख लेंगे और नीचे में लोड डिजिटल रूपी का ऑप्शन है। तो दोस्तों यहाँ से लोड डिजिटल रूपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा और उसके बाद सक्सेसफुली जो है आपके डिजिटल रूपी जो है लोड कर दिया जाएगा। जैसे कि लोड होने के बाद यहाँ आप पेज पे देख रहे हैं क्या ग्यारह रुपया जो है लोड हो चुका है। और दोस्तों यहाँ से करंट बैलेंस में जो है ग्यारह रुपया दिखाने लगा। और दोस्तों नीचे में ऑप्शन है सेंड डिजिटल रूपी वाया। दोस्तों यहाँ से आप डिजिटल रूपी को किसी के मोबाइल नंबर से भी भेज सकते हैं और किसी को क्यूआर कोड को स्कैन करके भी भेज सकते हैं। तो दोस्तों अगर किसी को क्यूआर कोड के स्कैन करके अगर पैसा भेजना होगा तो क्यूआर कोड पे क्लिक करेंगे और कितना अमाउंट आपको भेजना है उतने अमाउंट को आप यहाँ इंटर करेंगे और उसके नीचे जनरेट क्यूआर कोड पे जो है क्लिक कर देंगे। और दोस्तों नीचे में शेयर का ऑप्शन दिखा रहा है, तो दोस्तों यहाँ से आप अपने क्यूआर कोड को किसी को शेयर कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको आपके वैलेट में जो अमाउंट है उस अमाउंट को अकाउंट में ट्रांसफ़र करना होगा तो आप रिडीम वाले ऑप्शन में आएंगे और रिडीम करने के लिए जो अमाउंट है, जितने अमाउंट को आप रिडीम करना चाह रहे हो उस अमाउंट को डाउन की तरफ स्वीप करेंगे तो उस अमाउंट को आप सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद जो है पिन को इंटर करके उतने अमाउंट को आप अपने अकाउंट में भी रिडीम कर सकते हैं। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको IDFC First Bank के डिजिटल रूपी के ऐप में रजिस्ट्रेशन करना और करेंसी को सेंड करना और शेयर करना समझ में आ गया होगा। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। दोस्तों अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी हेल्प करके जाएँ।